हेलो दोस्तों, आज सावन की पहली सोमवारी है तो इसके उपलक्ष्य में आप सभी को सावन की हार्दिक शुभकामनाएँ। तो आज हम बात करेंगे अपने मन के ऊपर कि अपने मन को एकाग्र कैसे करें। सभी लोग जानते हैं कि मन को एकाग्र करना बहुत ही मुश्किल काम होता है, क्योंकि अगर हमारा मन एकाग्र होता है तो कोई भी काम करने में आसानी होती है। किसी भी काम को करने के दौरान एकाग्रता बहुत ज़रूरी है। आपको एकाग्र होकर काम करने में मज़ा भी आता है और इसका परिणाम भी अच्छा मिलता है। लेकिन कई बार ऐसा होता है कि कितना भी महत्वपूर्ण कार्य क्यों ना हो, लेकिन दिमाग एकाग्र नहीं है तो हम उस काम को अच्छे से नहीं कर पाते हैं, जिससे कि हमारा ध्यान भटक जाता है। जैसे टीवी, मोबाइल, गेम, परिवार के आर्थिक तनाव या किसी भी सहकर्मी के साथ हुए कोई भी घटना जिनके बीच ये आपके दिमाग को भटका देते हैं। आजकल जैसा माहौल चल रहा है, इस माहौल को देखते हुए सभी लोग भयभीत हैं कि आगे चल कर के क्या होगा, क्या नहीं होगा, आने वाले समय में क्या होंगे, आने वाले समय कैसा रहेगा। आजकल माता पिता अपने बच्चे के भविष्य को लेकर के परेशान हैं और बच्चे भी अपने करियर को लेकर के परेशान हैं कि अगर ये माहौल ऐसा ही चलता रहा तो हम आगे क्या कर पाएँगे, या ऐसा कुछ हम कर पाते हैं या नहीं। इस सिचुएशन से निपटने के लिए सभी को अपने मन को एकाग्र करना पड़ेगा, जिसके वजह से ही हम लोग अपने काम को आगे बढ़ा पाएँगे। यानी कि बिना मन को एकाग्र किए हुए हम कोई भी काम नहीं कर पाएँगे। तो आज हम जानेंगे अपने मन को एकाग्र करने के कुछ ऐसे ही उपाय के बारे में कि हम अपने मन को कैसे एकाग्र कर पाएँ, कैसे अपने दिमाग को एक जगह स्थिर कर पाएँ। तो चलिए अब हम लोग अपने मन को एकाग्र करने के उन उपाय के बारे में जानते हैं। तो इसमें हमारा पहला है अच्छे माहौल का चुनाव करना। यानी कि एकाग्रता पाने के लिए हमें एक अच्छे माहौल का होना बहुत जरूरी है। ऐसे जगह का हम चुनाव करें जहाँ पर हम अपने आप को आरामदायक और खुशनुमा महसूस करें। अगर हमारा माहौल अच्छा रहता है तो हम कोई भी काम आसानी से कर पाते हैं। इसके बाद दूसरा आता है विचारों को नियंत्रित करना।
हमें अपने विचारों को नियंत्रित करना चाहिए। अपने कार्य के बीच में अपने विचारों को एक जगह स्थिर करना चाहिए, जिसकी वजह से हम अपने कार्य को आसानी से कर पाए। अगर हमारे विचार एक जगह रहेंगे, एक जगह स्थिर रहेंगे, तो हम अपने कार्यों को आसानी से कर पाएँगे। अगर हमारा ध्यान भटकता रहा तो न तो हम उस काम को अच्छे से कर पाएँगे और न ही हम अपने काम में सक्सेसफुल हो पाते हैं। इसीलिए अपने विचारों को नियंत्रित करना चाहिए। टाइम टेबल बनाएँ। थर्ड नंबर हमारा आता है टाइम टेबल बनाएँ। किसी भी कार्य में अपना मन लगाने के लिए टाइमिंग का होना बहुत जरूरी है। यानी अगर हमारा टाइम टेबल सही है तो हम अपने कार्य को आसानी से कर पाते हैं। हमारे पढ़ाई लिखाई का, हमारे काम करने का एक बहुत ही अच्छा टाइमिंग होता है, जिसके द्वारा हम लोग अपने काम को आसानी से कर पाते हैं और इस तरह से हमारा मन एकाग्र भी रहता है। यानी अगर हमारी टाइमिंग सही है तो हमारा मन एकाग्र होने में भी ज्यादा समय नहीं लेता है। चौथा नंबर आता है एक बार में एक कार्य को करना। यानी कि अगर आप सोचते हैं कि एक समय में हम कई सारे कामों को कर पाएँगे तो ये बिल्कुल गलत है। अगर हम लोग एक समय में एक काम को करते हैं तो इस तरह से हमारा मन एकाग्र होकर के उस काम में भी लगेगा और उस कार्य का परिणाम भी हमें बहुत अच्छा मिलेगा। इसीलिए एक बार में सिर्फ एक ही काम को करें। है आहार और व्यायाम का, यानी आपका शरीर जितना संतुलित होगा आपका काम करने में भी मन लगेगा। यानी अगर हम अनवांटेड चीजें खा लेते हैं तो उनकी वजह से हमें भारीपन महसूस होता है, जिनकी वजह से हम लोग कोई भी काम को आसानी से नहीं कर पाते हैं। लेकिन अगर हम लोग संतुलित आहार लेते हैं तो इससे हमारा शरीर भी स्वस्थ रहेगा और किसी भी काम को करने में मन लगेगा। इसके बाद हमारा व्यायाम होता है, तो संतुलित आहार के साथ-साथ व्यायाम करना भी बहुत जरूरी है। अगर हम लोग व्यायाम कर रहे हैं तो इससे क्या होता है कि हमारे शरीर में फुर्ती आती है और काम करने में मन लगता है, जिससे कि हमारा माइंड एकाग्र हो पाता है। छठा नंबर आता है नींद की आवश्यकता, यानी कि नींद भरपूर मात्रा में लेना। किसी भी कार्य को करने के लिए या अपने मन को एकाग्र करने के लिए पर्याप्त मात्रा में नींद लेना बहुत जरूरी होता है। अगर हम लोग पर्याप्त मात्रा में नींद लेते हैं तो इससे हमारा मन और शरीर दोनों ही चुस्त रहते हैं, जिससे कि हमें कोई भी काम करने में आसानी रहती है। तो इसीलिए हमें पर्याप्त नींद लेना भी बहुत जरूरी है। इसके बाद लास्ट हमारा आता है पॉजिटिव थिंक, यानी अपने थिंकिंग को हमेशा पॉजिटिव रहना, निगेटिव थिंकिंग अपने माइंड में कभी मत लाना। मैं हमेशा अपने बच्चों को या अपने सगे संबंधियों को या मेरे जितने भी सहकर्मी हैं उन सभी को मैं कहता हूं कि आप लोग अपने माइंड में हमेशा पॉजिटिव थिंकिंग रखिए, निगेटिव थिंकिंग मत रखिए। कोई भी काम होता है वो करना बहुत आसान होता है। अगर हमारे माइंड में पॉजिटिव थिंकिंग चलती है तो इससे हम कोई भी काम आसानी से कर लेते हैं और इसके द्वारा हमारा माइंड भी जो होता है एकाग्र होता है।
तो इसीलिए अपने माइंड को आप लोग हमेशा पॉजिटिव थिंकिंग में रखिए। तो दोस्तों, ये थे हमारे मन को एकाग्र करने के कुछ उपाय। बहुत ही सिंपल उपाय थे। अगर आप लोग करते हैं तो आप अपने मन को एकाग्र कर पाएँगे। तो इन सारे उपायों के द्वारा आप अपने मन को एकाग्र करेंगे। अगर आपके भी मन में कुछ ऐसे सुझाव हैं जिसके द्वारा अपने मन को एकाग्र कर सकते हैं तो आप हमें कमेंट बॉक्स में हमें कमेंट करके बताइए। हम अपने उस चीज को फॉलो करेंगे। तो अगर आपके पास भी कुछ ऐसे उपाय हैं तो आप बता सकते हैं हमें। तब तक के लिए धन्यवाद।